तो हेलो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ। तो आज हमको ट्रेड करने वाले हैं BINOMO के अंदर। अमाउंट फिक्स अमाउंट रखेंगे टू थाउजेंड और आगे का देखेंगे जिस हिसाब से मार्केट कंडीशन हुई तो बढ़ा और कम भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी फिलहाल मार्केट में यहाँ पे सेलिंग पोजीशन जैसे कि ऊपर की साइड शिफ्ट हो रही है और यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। तो ऐसे कुछ सेलिंग पोजीशन अपवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो रही है, तो हम यहाँ से predict कर सकते हैं कि मार्केट इस लेवल तक जा सकता है जो कि हॉरिजॉन सॉरी ट्रेंड लाइन है येलो। तो अभी इस कैंडल पे हम कॉल ऑप्शन का ट्रेड लेंगे यहाँ से, क्योंकि यहाँ प्रीवियस लोअर हाई के मल्टीपल सपोर्ट्स है, ठीक है। तो अभी देखेंगे ये कैंडल एक सपोर्ट पे आई है पहले और मार्केट को ऊपर टच करना था इस कैंडल में। अगर ये कैंडल खुलते ऊपर जाके अगर टच कर लेती ऊपर वाला जो लेवल है, ठीक है, जो कि स्ट्रॉन्ग ग्रीन का अपर बॉडी है, ठीक है, उधर वीक नहीं है, हम क्लोज मारूबोजू कैंडल है तो वहाँ पे अभी कुछ स्पेस है, तो मार्केट उसको तो एटलीस्ट फिल करेगा ही, क्योंकि मार्केट एक कंटिन्यूस अप ट्रेंड में है और अप ट्रेंड में एक डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। एक डब्ल्यू पैटर्न बना है, मार्केट ने नेकलाइन का ब्रेकआउट किया है और सीधा, ठीक है, सीधा एक न्यू सपोर्ट को ब्रेक किया है, नेक्स्ट कैंडल ने सपोर्ट के अबव क्लोजिंग किया है, ठीक है। तो यहाँ पे बायर स्ट्रांग है, इस वजह से इस कैंडल में मैंने कॉल ऑप्शन का ट्रेड लिया है। तो अभी फिलहाल देखते हैं ये कैंडल में हमारा क्या रिजल्ट होता है, ठीक है। उसके बाद हम सोचेंगे नेक्स्ट ट्रेड, ठीक है। तो अभी भी एक मार्केट एक सपोर्ट पे क्लोज हुई है, ठीक है। तो हम कैंडल रिएक्शन देखेंगे यहाँ पे एंड उसके बाद हम ट्रेड को कॉल ऑप्शन में ही जाएंगे, ठीक है। अभी वेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक एम पैटर्न बना हुआ, बट यहाँ पर भी एक ट्रेंड शिफ्टिंग हो चुका है। अभी यूरो यूएसडी का चार्ट बेस्ट है अपने लिए, तो इधर ही ट्रेड करते हैं। तो ठीक है, कैंडल थोड़ा नीचे आएगा तो मैं कॉल ऑप्शन का एंट्री ले लूँगा, ठीक है। बस बायर एंट्री दिखिए गाइस, अभी मैंने अपना एंट्री एग्जैक्ट कैंडल्स ओपनिंग पे ही प्लेस किया हुआ है, ठीक है। बिकॉज की मार्केट में यहाँ ट्रेंड है, प्रीवियस कैंडल में हमें दिखा है कि मार्केट उस सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर नहीं कर पाई और उसी सपोर्ट से सपोर्ट लेके मार्केट कॉल ऑप्शन की तरफ बढ़ा है। तो यहाँ पे गाइस अभी हम देखेंगे थर्ड ट्रेड। तो अभी फिलहाल ये कैंडल पे हम ट्रेड नहीं कर सकते बिकॉज की एक रेजिस्टेंस के आसपास ही क्लोज हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अभी रेजिस्टेंस के आसपास क्लोज हुआ है, तो यहाँ एक रिट्रेसमेंट या तो इस ट्रेंड लाइन के नीचे हम बाइंग कर सकते हैं, जो कि एक एडवांस एस एन आर है, ठीक है। ये भी एक काफ़ी बढ़िया स्ट्रेटजी है, जब हम थ्री कैंडल्स पे वर्क कर सकते हैं स्ट्रेटजी को और ट्रेंड के साथ ये वर्क होती है। इसके बहुत से वीडियो मैंने बनाए हुए हैं, तो आप देख सकते हो। तो अगर कैंडल स्टार्टिंग में नीचे आती तो मैं यहाँ से कॉल ऑप्शन का अगेन इसमें ट्रेड ले सकता था, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम देखेंगे कि कैंडल क्या बनती है।
तो अभी गाइस देखते हैं कैंडल। तो गाइस अभी मुझे थोड़ा काम से बाहर जाना पड़ा था, ठीक है, तो मैंने वो दो ट्रेड लिए हैं बस, ठीक है, उसके अलावा मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया। अभी मैं तुरंत आ चुका हूँ वापस से, ठीक है, ये दो ट्रेड लिए, उसके अलावा कोई ट्रेड नहीं लिया। अभी मेरा पंद्रह मिनट का काम था जो कि मैं समाप्त करके आया हूँ। तो अभी फ़िलहाल हम वापस से ट्रेड करेंगे अगेन। तो अगेन मार्केट कंडीशन थोड़ा तो बदला ही होगा। तो यहाँ पे एक मॉर्निंग स्टार का की लेवल है, अभी हम की लेवल तक तो हम देखेंगे कि मार्केट एटलीस्ट जाता है या नहीं, या मार्केट उधर से टच करके अगेन से बैक आ चुका है, ठीक है। तो मार्केट ऑलमोस्ट उस गैप तक जाके आया है एंड यहाँ पे एक एंगल्फिंग पैटर्न बना है, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम कैंडल को देखेंगे कि किस साइड में जलती है। तो यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड लूँगा, बट हम पहले एक आध कैंडल को बन जाने देते क्योंकि टाइमर भी ख़त्म हो चुका था और ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आ रही है जो हम फर्स्ट स्विंग नहीं सेकंड स्विंग से हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अभी ऊपर स्पेस बचा है, तो नेक्स्ट टारगेट के हिसाब से मैं ट्रेड कर सकता हूँ यहाँ पे कि मार्केट में टारगेट कॉल ऑप्शन के लिए ऊपर ये ट्रेंड लाइन पेंडिंग होगी। कैंडल खुलते थोड़ा डाउन आएगा नेक्स्ट, तो मैं यहाँ से एक ट्रेड बनाने का प्लान करूँगा, वरना तो मार्केट स्ट्रक्चर पे ही काफ़ी फोकस रखना पड़ेगा, ठीक है। एक वीक कैंडल आई, यानी कि इस कैंडल को हम रिट्रेसमेंट कैंडल मान सकते हैं, ठीक है। कैंडल थोड़ा और नीचे, ठीक है, बायर एंट्री दिखी है वही वही एंगल्फिंग के की लेवल से, ठीक है। एंगल्फिंग के की लेवल पे बायर दिखे। अभी हम देखेंगे कि इसी लेवल को मार्केट ने सपोर्ट बनाया है या नहीं। तो अभी फ़िलहाल हम देखते हैं क्या ट्रेड बनेगा अपना यहाँ पे, क्योंकि अभी ये एक ऐसा लेवल हो चुका है कि यहाँ पे एक इनसाइड बार कैंडल भी था और ये ही चीज़ अब एंगल्फिंग में कन्वर्ट होता हुआ दिख रहा है। अभी फाइव सेकंड पे जाके देखते हैं मार्केट इस लेवल को सपोर्ट बना पाता है या नहीं, ठीक है। प्रीवियस भी यहाँ फाइव सेकंड के अकॉर्डिंग लेवल है और देखते हैं अभी यहाँ पे तो अभी कैंडल तो कोई मूवमेंट नहीं कर रही पाँच सेकंड पे भी, तो एक मिनट पे भी सिंपल होगा कि एक वाइट डोजी बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ से फिर हम देखेंगे अगेन कि कैंडल थोड़ा अच्छा एंट्री दे तो हम देखते हैं, बट अभी वहाँ पे मार्केट थोड़ा स्टक हो रखा है और यहाँ पे एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न है और ये एक रिट्रेसमेंट कैंडल है और यहाँ से मैं कॉल ऑप्शन लेना चाहूँगा, ठीक है। मॉर्निंग स्टार है, ट्रेंड डाउन है, प्रीवियस लो का ब्रेकआउट प्रॉपरली नहीं हुआ है, ठीक है। मार्केट ने प्रीवियस लो के नीचे सस्टेन नहीं किया है, तो इस वजह से इस कैंडल के अंदर मैं कॉल ऑप्शन का ट्रेड लेने गया हूँ। अभी हम देखते हैं पाँच सेकंड पे मार्केट इस चीज़ को सपोर्ट बना पाता है जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन है। मार्केट को उस लेवल को भी सपोर्ट बनाना बना लेना चाहिए, ठीक है। और ये ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट देख सकते हो, पाँच मिनट की कैंडल में एनालाइज कर रहा हूँ थोड़ा कि यहाँ पे क्विक एंट्री मिल सकती है अगर लेना हो तो, जिसको रिएक्शन ना आता हो।
अभी देखते हैं गाइस आ, आ चुकी है बायर्स एक्टिव हो चुके हैं अगेंस्ट बिकॉज कि यहाँ प्रीवियस दो कैंडल ने दिखाया सेलिंग पोजीशन धीरे धीरे कॉल ऑप्शन के लिए शिफ्ट हो रही थी, ठीक है। अभी ये एक न्यूट्रल डोजी बना है जो अपनी एंट्री पॉइंट की वजह से कैंडल तो विन हो चुका है। तो अभी चलते हैं यूरो कैड के चार्ट में, बट यहाँ पे एक रिस्की ट्रेड बन रहा है पुट ऑप्शन के लिए, सॉरी कॉल ऑप्शन के लिए। हम इस लेवल से कॉल का ले सकते हैं, बट नीचे का ट्रेंड लाइन काफ़ी नीचे है, ठीक है। तो हमने ट्रेंड लाइन का यहाँ पे वेट नहीं किया है, तो एक फिफ्टी फिफ्टी ट्रेड हो सकता है कॉल ऑप्शन के लिए, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस वाइट डोजी है उसी के अंदर रेड कैंडल ने क्लोज आउट किया है, बट उस कैंडल ने लो काफ़ी नीचे बताया है, यानी कि बाइंग पोजीशन काफ़ी नीचे बताई है। प्रीवियस दो कैंडल से अगर आप एक ट्रेंड लाइन खींचो तो आपको पता चलेगा कि बाइंग पोजीशन थोड़ा नीचे है, बट यहाँ पे फ्रेश ब्रेकआउट हुआ है तो शायद कैंडल ऊपर तक जा सकती है, उसी अकॉर्डिंग मैंने लिया था। बट यहाँ पे वैसा नहीं है क्योंकि प्रीवियस मार्केट ने टारगेट दे चुका है, ठीक है, और वहाँ से मार्केट बियरिश एंगल्फिंग के की लेवल से मार्केट नीचे आया है, अपर साइड का जो की लेवल होता है। तो ये ट्रेड मेरा लॉस होते हुए, तो अभी हम चलते हैं दो एक आध दो स्टेप कम, दो स्टेप तक कंपाउंडिंग का सोचेंगे, और रिस्क फ्री कंपाउंडिंग होगा। टेन के अस्सी रुपीज़ समथिंग से मैं आया था, तो अभी मैं पूरा तीन हज़ार छः सौ फिफ्टी टू रुपीज़ का, तो मैं इतना का रिस्क लूँगा क्योंकि मेरा रिस्क फ्री अमाउंट रहेगा अभी, तो रिस्क फ्री कंपाउंडिंग मेरा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ है, आफ्टर ब्रेकआउट स्ट्रॉन्ग, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल आई है, ठीक है, जिसको हम एग्जोशन कैंडल बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे बाइंग प्रेशर काफ़ी वीक दिख रहा था हमें, ठीक है। अभी ये जो मैंने ट्रेड लिया है उसको ऊपर का टारगेट लेना है, तो ये एटलीस्ट ग्रीन के तो फिफ्टी परसेंट के ऊपर ही क्लोज होगी, ठीक है, ग्रीन के फिफ्टी परसेंट के ऊपर ही ये कैंडल क्लोज होगी। तो इसी वजह से मैंने कैंडल में कॉल ऑप्शन का ट्रेड लिया है, बिकॉज कि यहाँ पे प्रीवियस एक लोअर लो का भी लेवल है, मानो तो एक हेड एंड शोल्डर्स का भी इन्होंने दो शोल्डर्स का ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, तो मार्केट मेरे लेवल के ऊपर क्लोज होगी ही, ठीक है। तो अभी फिलहाल देखेंगे हम नेक्स्ट ट्रेड हम किस डायरेक्शन में डालेंगे। अभी ये कैंडल एक ग्रीन कैंडल आ सकता है बिकॉज के प्रीवियस कैंडल में एक बाइंग पोजीशन दिखी हुई थी, ठीक है, after this exhaustion and market ने ऑलमोस्ट टारगेट दिया था, ट्रेंड लाइन में थोड़ा गैप था। अभी हम क्रिप्टो आईडीएक्स में देखेंगे तो क्रिप्टो आईडीएक्स में तो एक एम पैटर्न बना है, तो सिंपल एक टारगेट वाइज trading है, ठीक है। एंगल्फिंग के की लेवल के नीचे प्रीवियस कैंडल ने क्लोजिंग किया है, अभी नेक्स्ट की लेवल काफ़ी बॉटम पे रहेगा, ठीक है, तो मार्केट वहाँ जाएगा और सपोर्ट लेगा तो शायद ग्रीन बन सकती है, बाकी तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर ट्रेड है, ठीक है, कि ये कैंडल एक रेड कैंडल ही आएगा और ये एम की नेकलाइन तक भी जा सकती है, ठीक है। तो अभी फिलहाल इस कैंडल को देखेंगे और यही था मेरा आज का कुछ सेशन, ठीक है। ओटीसी है तो मैंने रिस्क फ्री कंपाउंडिंग भी कर ली और कुछ ट्रेड्स भी कर लिए, ठीक है।
यानी कि जो भी किया प्रॉफिट के पैसे से कंपाउंडिंग भी कर ली और प्रॉफिट के पैसे गेन भी हो गए मेरे, ठीक है। तो यही था मेरा आज का कुछ सेशन। तो गाइस कैसा लगा आपका वीडियो तो आप कमेंट में बता देना, ठीक है। और जिन जिन को मेंटरशिप ज्वाइन करना है TELEGRAM ज्वाइन कर लेना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।